दोस्तों, अगर आपको भी मैक्सिमम लोन अमाउंट की जरूरत होती है तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं किस तरह से आप बजाज फिनसर्व से घर बैठे बैठे मैक्सिमम यहाँ से 40 लाख रुपए का लोन अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ साथ बजाज फिनसर्व ना आपको तीन तरह के लोन के ऑप्शन प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो उसके थ्री यूनिक वेरिएंट हैं। तो भाई इसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सी यूट्यूब के ऊपर वीडियो भरी पड़ी है, उनमें आपको डिटेल रिव्यू मिलेगा ही नहीं। देखो भाई, ये वीडियो स्पॉन्सर बिल्कुल नहीं है, बस मैं आपको एक डिटेल रिव्यू देना चाहता हूँ कि आपको बजाज फिनसर्व से क्यों लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए। क्योंकि अगर आपने देखा होगा कि मार्केट के अंदर भाई ऐसी बहुत सारी फेक लोन एप्लीकेशन भरी पड़ी है जो कि कहती है कि हम आपको लोन प्रोवाइड करते हैं, लेकिन भाई उनसे आपको बच के रहना है। मैंने एक बार आपको कंप्लीट आइडिया दे देता हूं मार्केट का ओवरऑल कि आपको कौन सी लोन एप्लीकेशन कितने अमाउंट का लोन देती है। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले मैक्सिमम लोन अमाउंट की, यानी कि कौन सी एप्लीकेशन आपको कितने अमाउंट तक का लोन दे सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले नंबर पे आता है बजाज फिनसर्व, जो कि आपको मैक्सिमम 40 लाख रुपए का लोन प्रोवाइड करता है। देखो भाई, यहाँ पे मैं ना आपको एक चीज क्लियर कर देना चाहता हूं, अगर आपको 5 से दस हजार ऐसे लोन अमाउंट की जरूरत पड़ती है तो भाई आप बजाज फिनसर्व की तरफ बिल्कुल मत जाना। अगर आपको 10 से पच्चीस हजार या फिर पच्चीस हजार से अबव पैसा चाहिए तभी आप इस एप्लीकेशन की तरफ जाना। अगर आपको छोटे लोन अमाउंट का लोन चाहिए तो भाई आप इन एप्लीकेशन की तरफ जा सकते हो, इन पे भी मैंने कंप्लीट वीडियो वगैरह बना रखी है। अभी दोस्तों एक बार हम मिनिमम एज रिक्वायरमेंट भी देख लेते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि सिर्फ एज की वजह से जो हमारा लोन एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पे बजाज फिनसर्व की, तो देख सकते हो भाई इक्कीस साल से लेके अगर आपकी एज अस्सी साल है तभी आप यहाँ से लोन अप्लाई करना और तभी आपका लोन अप्रूव होगा, वरना भाई आपका जो लोन है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बाकी मैक्सिमम लोन टेन्योर मैंने आपको बता दिया था, बजाज फिनसर्व आपको छह महीने से लेकर और आठ साल तक का प्रोवाइड कर देता है। वहीं पे आप बाकी आप जितनी भी लोन एप्लीकेशन है उन सबके मैक्सिमम लोन टेन्योर और मिनिमम लोन टेन्योर भी देख सकते हो। अब देखो भाई, हमने इस पीपीटी को क्रिएट करने में बहुत टाइम लगा दिया, एक एक एप्लीकेशन के अंदर जाकर हमको उनके इंटरेस्ट रेट वगैरह देखने पड़े। तो भाई देखो, बस मैं आपसे ये चाह रहा हूँ आप इस वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर देना, ताकि भाई हमको भी मोटिवेशन मिलती रहे और हम भी इस तरह के जेन्युइन वीडियो बनाते रहें। अभी चलो एक बार हम देख लेते हैं कैसे फ्यू मिनट्स के अंदर बजाज फिनसर्व से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों पर्सनल लोन को अप्लाई करने के लिए आपको कहीं पे भी भटकने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दे दिया है। अब इनकी वेबसाइट पे आप जैसे ही आओगे ना, एक तो सेक्शन मिलेगा आपको ऊपर में लोन का, इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे बहुत ज्यादा वैरायटी के लोन आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो लोन फॉर इंडिविजुअल बिजनेस के लिए, two wheeler loan, four wheeler loan, लेकिन भाई इस पे आपको क्लिक नहीं करना, आपको सिंपली होम पेज पे आना है। होम पेज पे आने के बाद अब इसको आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे, अब यहाँ पे आपको देख सकते हो पर्सनल लोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्रोडक्ट फॉर यू के अंदर। इस पे आप जैसे व्यू ऑल पे क्लिक करते हो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे को पर्सनल लोन का ऑप्शन दिया जा रहा है। मैं सिंपली इसी पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को यहाँ पे 40 लाख रुपए तक का लोन का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। लेकिन इस लोन को अप्लाई करने से पहले एक बार मैं आपको इसके बेनिफिट और चार्जेस भी क्लियर कर देता हूं, ताकि भाई सारी चीजें आपके माइंड में क्लियर रहे। अब इसी पेज को अगर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एक ईएमआई कैलकुलेटर भी मिल जाएगा। और भाई एक बार आप कैलकुलेट जरूर कर लेना कि आपको कितने अमाउंट का लोन कितने टाइम के लिए चाहिए, तो आपकी कितनी ईएमआई यहाँ पे बनेगी। एक बार मैं आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूं। यहाँ पे मान के चलते हैं हमको दो लाख रुपए का अमाउंट का लोन चाहिए। उसके बाद हमने यहाँ पे इंटरेस्ट रेट इसने ऑलरेडी चूज कर रखा है ग्यारह परसेंट का, लेकिन मेनली आपका ये बारह से तेरह परसेंट के आसपास रहने वाला है। और उसके बाद हमने यहाँ पे टेन्योर चौबीस महीने का चूज कर लिया।
तो उसके बाद मैं जैसे ही प्रोसीड करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी जो ईएमआई बनाई जा रही है वो तिरानवे सौ बाईस रुपए की बनाई जा रही है। उसके बाद हमारे यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट तेईस हजार सात सौ अठारह रुपए का लगाया जा रहा है और हमको यहाँ पे टोटल दो लाख तेईस हजार सात सौ अठारह रुपए पे करने पड़ रहे हैं। तो भाई यहाँ पे ये भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। और जो भी आप यहाँ से लोन अप्लाई करते हो वो आपको मैक्सिमम सिक्स मंथ और मैक्सिमम नाइन्टी सिक्स मंथ के लिए दिया जाता है। उसके बाद लोन का अप्रूवल आपका पांच मिनट के अंदर हो जाता है और पैसा Bank account में क्रेडिट होने में यहाँ पे बारह घंटे का समय लग सकता है। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी हिडन चार्जेस देने की जरूरत नहीं है और कोई भी आपको गारंटर या फिर कोलेटरल सबमिट करने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद अगर मैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताऊं तो आप देख सकते हो भाई सबसे पहले आपकी नेशनलिटी इंडियन होनी चाहिए और आपकी एज यहाँ पे इक्कीस साल से लेकर अस्सी साल के बीच में होनी चाहिए। आप या तो पब्लिक सेक्टर या फिर प्राइवेट सेक्टर में काम करते होने चाहिए और आपका सिविल स्कोर छह सौ पिचासी या फिर उससे ज्यादा होना चाहिए। और भाई मेक श्योर करना कि आपकी मंथली इनकम यहाँ पे पच्चीस हजार से अबव होनी चाहिए, तब ये लोन आप इजीली अप्लाई कर सकते हो। और इसी पेज पे आपको इस लोन के जो भी चार्जेस है ना वो सारे देखने को मिल जाएंगे। आप इसको भाई पढ़ लेना एक बार जरूर। अभी हम चलो एक बार लोन अप्लाई करके देख लेते हैं। यहाँ पे आपको सिंपली अप्लाई नाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब इस पेज पे आपको अपना Phone number सबमिट करना है जिससे भी आप लोन अप्लाई करना चाहते हो। तो अभी हमने सबमिट करके उसको प्रोसीड कर दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली उस नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो इसने मेरे नंबर को वेरीफाई करते हुए मेरी कुछ डिटेल यहाँ पे इसने ऑलरेडी फिल कर दी है, क्योंकि इसके पीछे रीजन है, मेरा जो bajaj ईएमआई का कार्ड है ना वो ऑलरेडी बना हुआ है, इसलिए मेरी डिटेल यहाँ पे सबमिट हो रखी है। अब देखो ये भी हो सकता है कि भाई आपके पास कार्ड ना हो, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालना है, उसके बाद लास्ट नेम, उसके बाद आपको अपना PAN card number, date of birth और पिन कोड, और आपकी सिटी भी यहाँ पे पिन कोड सबमिट करते ही आ जाएगी। तो भाई इन सबको आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब अगर आप इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हो तो प्रोफेशनल डिटेल के अंदर आपको अपनी इंप्लॉयमेंट टाइप भी सिलेक्ट करनी पड़ेगी कि भाई आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हम यहाँ पे सैलरीड पर्सन चूज करते हैं तो सबसे पहले पूछ रहा है कि आपकी मंथली इनकम क्या है, उसके बाद टोटल मंथली आपकी ईएमआई कितनी है। अब देखो यहाँ पे ये नहीं बताना कि आपको ईएमआई कितनी भरनी पड़ेगी, आपको यहाँ पे ये बताना है कि अगर आपकी ऑलरेडी कोई लोन है और उसकी ईएमआई चल रही है तो भाई वो ईएमआई आपकी कितनी है इधर, और अगर आपकी कोई भी ईएमआई नहीं चल रही तो आप यहाँ पे जीरो भी फिल कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का नाम डाल देना है जिस भी कंपनी के अंदर आप काम करते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का पिन कोड डाल देना है। इसके बाद आपको सिंपली चेक ऑफर पे क्लिक कर देना है। लेकिन बाय चांस अगर आप यहाँ पे सैलरीड पर्सन चूज कर लेते हो ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको अपने ऑक्यूपेशन के अंदर बताना पड़ेगा भाई आप काम क्या करते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे प्रोफेशन आ जाएंगे, मैंने इसमें से एक चूज कर लिया। उसके बाद अब यहाँ पे आपको अपनी एनुअल इनकम डाल देनी है और मेक श्योर करना भाई सैलरीड पर्सन के केस में भी और सेल्फ एम्प्लॉयड में भी आपकी कम से कम एनुअल इनकम चार लाख या फिर पांच लाख होनी चाहिए, तभी लोन अप्रूवल के आपको चांसेस मिल जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा प्रोसेसिंग होने के बाद मेरे को मेरे पैन कार्ड के हिसाब से यहाँ पे मैक्सिमम छह लाख रुपए तक का लोन का ऑफर दिया जा रहा है। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मैं छह लाख का ही लोन ले सकता हूं, यहाँ पे अगर मैं चाहूं तो इसको भाई कम करके मैं मिनिमम एक लाख का और मैक्सिमम मैं यहाँ से पैंतीस लाख रुपए तक का भी लोन अप्लाई कर सकता हूं। लेकिन भाई मैं यहाँ पे सिंपली एक लाख रुपए का लोन अमाउंट डालता हूं ताकि आपको समझाने में बढ़िया रहे। यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमको टोटल तीन तरह के लोन के टेन्योर मिलते हैं। सबसे पहला फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन, दूसरा फ्लेक्सी टर्म लोन, तीसरा हमारा टर्म लोन। अब देखो यहाँ पे जो हमारा फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन है इसके बारे में बताया जा रहा है with flexi hybrid loan You will have to pay only interest in the initial tenure, यानी कि आपको इनिशियली यानी कि शुरुआत के अंदर आपको सिर्फ अपना इंटरेस्ट ही पे करना पड़ेगा। उसके बाद बोल रहा है you can also part pay and withdraw throughout the loan tenure and you will be change interest only on the amount you have utilise, यानी कि जितना भी आप अमाउंट यहाँ से यूटिलाइज करते हो सिर्फ आपको उतना ही पार्ट पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद जो भी आपका अमाउंट यहाँ पे बचा रहेगा उस पर आपको कुछ भी इंटरेस्ट वगैरह देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसके साथ साथ फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन के अंदर आपको 36, 48, 60, 72, 84 और 96 महीने का भी टाइम मिल जाता है। अब देखो अगर मैं यहाँ पे 96 महीने चूज करता हूँ तो यहाँ पे मेरी इनिशियल 24 ईएमआई का इंटरेस्ट रेट जो होता है वो ग्यारह सौ सड़सठ रुपए होता है। अब मैं इसको 36 महीने भी करता हूँ ना तो भी इंटरेस्ट रेट हमारा इनिशियली वाला चेंज नहीं होगा, लेकिन जो हमारा इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल अमाउंट है वो चेंज होगा। यहाँ पे देख सकते हो 36 महीने का किया तो अड़तालीस सौ एक रुपया हो गया और छियानवे महीना क्या किया तो दो हजार इकसठ रुपया हो गया। यहीं पे अगर मैं आपको फ्लेक्सी टर्म लोन के बारे में बताऊं तो देखो ये है हाइब्रिड की तरह ही, लेकिन यहाँ पे जो आपको मतलब टेन्योर है ना वो कम हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैक्सिमम मेरे को बहत्तर महीने का टाइम मिल जाता है। वहीं पे टर्म लोन मेरा यहाँ पे वो भी बहत्तर महीने का रहता है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो टर्म लोन के केस में जो हमारा इंटरेस्ट रेट है वो बारह परसेंट का रहता है, फ्लेक्सी टर्म लोन के केस में चौदह परसेंट का रहता है और हाइब्रिड के केस में यहाँ पे चौदह परसेंट का रहता है। अब देखो अगर मैं आपको मेनली बताऊं तो आपको यहाँ पे हाइब्रिड ही सिलेक्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे जितना भी आप पैसा खर्च करोगे सिर्फ उसी पे आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। तो भाई अब सारी चीजें सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा नाम आ गया, मोबाइल नंबर आ गया, डेट ऑफ बर्थ आ गया और यहाँ पे मेरा एड्रेस भी आ रहा है, उसके बाद पिन कोड भी आ रहा है। अब यहाँ पे मेरे को अपडेट केवाईसी के अंदर मेरी अपनी केवाईसी भी अपडेट करवानी पड़ेगी, तो मैं सिंपली इस पे क्लिक कर देता हूं। अब देखो जैसे आप क्लिक करते हो ना ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा डिजी लॉकर पे। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद get KYC done using DigiLocker पे आपको सिंपली इसकी परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपने आधार नंबर के थ्रू भी वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। तो भाई मेक श्योर करना कि आपको यहाँ पे अपना कंप्लीट आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सिंपली उसको सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा आधार वेरिफिकेशन था और जो हमारा एड्रेस वेरिफिकेशन था वो दोनों चीजें सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी हैं। अब यहाँ पे आपको सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। तो भाई इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना नाम डाल देना है। उसके बाद आपको अपना आईएफएससी कोड डाल देना है। कोड डालने के बाद आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद सिलेक्ट कर लेना कि आपका सेविंग या फिर करंट कौन सा अकाउंट है। उसके बाद देखो अब वेरिफिकेशन के लिए ना एक रुपये आपके अकाउंट के अंदर क्रेडिट किए जाएंगे। अगर वो पैसे सक्सेसफुल क्रेडिट हो जाते हैं तो आपका अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा, अगर क्रेडिट नहीं हो पाते तो अकाउंट वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। तो भाई अब देख सकते हो हमने यहाँ पे सारी डालने के बाद इसको प्रोसीड कर दिया। अब प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो एक रुपए हमारे Bank account के अंदर सक्सेसफुल क्रेडिट हो चुका है। अब इस वाले पेज के अंदर आप देख सकते हो आपको अपना बैंक स्टेटमेंट भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। तो भाई मेक श्योर करना कि जिस भी अकाउंट के अंदर आपकी ट्रांजेक्शन ज्यादा होती है ना आप वही Bank account यहाँ पे देना। मैंने एग्जाम्पल के लिए अपना कोटक महिंद्रा Bank डाल दिया। उसके बाद एग्रीगेटर के अंदर ये पूछ रहे हैं वन मनी, एनडीएल और अनुमति, इन तीनों में से आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे वन मनी चूज करके इसको प्रोसीड कर दिया। अब प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा Bank account है ना यहाँ पे वेरिफिकेशन उसका हो जाएगा। उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे एक ओटीपी सबमिट करना पड़ेगा।
ओटीपी मेरे इस वाले मोबाइल नंबर पे आएगा, मैं यहाँ पे इसको सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो वन मनी की तरफ से मेरे को ओटीपी रिसीव हो चुका है और यहाँ पे मैंने ओटीपी सबमिट कर दिया। अब ओटीपी सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा Bank account सक्सेसफुल आ चुका है। अब यहाँ पे आपको एक और ओटीपी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। सिंपली आपको अपना Bank account सिलेक्ट करना है, उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो भाई ओटीपी डालने के बाद सिंपली आपको उसको प्रोसीड कर देना है। अब हम दोबारा ओटीपी इसलिए वेरीफाई करवा रहे हैं क्योंकि अब ये ओटीपी कोटक महिंद्रा Bank की तरफ से भेजा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा Bank account है वो सक्सेसफुल वेरीफाई हो चुका है। अब सिंपली आपको यहाँ पे अप्रूव और रिजेक्ट दो ऑप्शन आ रहे होंगे। अब मैं इसको सिंपली अप्रूव कर देता हूँ। अप्रूव करने के बाद यहाँ पे जो हमारा बैंक स्टेटमेंट है वो सक्सेसफुल हमारा वेरीफाई हो जाएगा। और एप्लीकेशन वेरीफाई होने के बाद आपके पास कुछ ऐसा मैसेज आ जाएगा कि भाई रिक्वेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुल, और मेरे को यहाँ पे मेरी एप्लीकेशन आईडी भी दे दी गई है। जो हमारी केवाईसी है वो कंप्लीट हो गई है, हमारा जो Bank account है वो भी अपडेट हो गया है, हमारी जो इनकम वेरिफिकेशन है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब मेरे को यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करवानी पड़ेगी। अब देखो ईमेल आईडी वेरीफाई करने वाले के लिए आपको सिंपली डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देख सकते हो इसने हमको रीडायरेक्ट कर दिया अपनी ही वेबसाइट के ऊपर। वेबसाइट पे आने के बाद अब सिंपली आपको ये थ्री डॉट का जो आइकन दिख रहा है आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको चेक प्री अप्रूव ऑफर पे चले जाना है। अब जाने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी आपका मोबाइल नंबर है उससे सिंपली आपको उसको वेरीफाई कर लेना है। हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाला, इसको वेरीफाई किया, उसके बाद नंबर पे ओटीपी आएगा, मैं यहाँ पे ओटीपी देख लेता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपना ओटीपी एंटर कर देना है। ओटीपी डालने के बाद उसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो मोबाइल नंबर है वो भाई रजिस्टर्ड हो चुका है। अब भाई देखो अगर आपका प्री अप्रूव्ड के अंदर कोई भी लोन का ऑप्शन नहीं दिखता ना तो सिंपली आप इनके कार्ट वाले ऑप्शन के आ जाना। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी हमने लोन अप्लाई किया था वो आपको दिख रहा है। एक लाख रुपए का लोन था नौ महीने के लिए। अब हमको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, सबसे पहला डिलीट का और दूसरा रिज्यूम का। अब हम इसको जैसे रिज्यूम करते हैं ना, हम यहाँ पे इस वाले पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे हमको अपना रेफरेंस नंबर वगैरह दिख रहा है। अब यहाँ पे आपको वेरीफाई योर ईमेल आईडी का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपनी ऑफिशियल ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करनी पड़ेगी। अब देखो ज्यादा कंफ्यूज मत होना, ये आपकी ऑफिशियल ईमेल आईडी है, कोई ऑफिस की ईमेल आईडी नहीं है। तो भाई जो भी आपकी पर्सनल ईमेल आईडी हो वही डाल के आपको सिंपली जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको सिंपली यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। अब देखो भाई जैसे आप ये वेरिफिकेशन अपनी कंप्लीट कर लेते हो ना, जो आपकी एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल हमारी कंप्लीट हो जाएगी। सो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस Bajaj फिनसर्व से लोन अप्लाई करने का। और भाई एक चीज ध्यान रखना, लोन अप्लाई करने के बाद ना आपको यहाँ पे इंस्टेंट वगैरह पैसा नहीं मिलता। मैं आपको रियलिटी बता देता हूँ, आपको यहाँ पे मिनिमम अड़तालीस घंटे का वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि भाई Bajaj फिनसर्व एक थोड़े बड़े लेवल की एप्लीकेशन हो जाती है, तो ये ठीक तरह से सारी चीजें वेरीफाई करती हैं। और जब आपकी सारी डिटेल वेरीफाई हो जाती है उसके बाद जो भी अमाउंट है वो आपके Bank के अंदर डिसबर्स कर दिया जाता है और आप Bajaj फिनसर्व के एप्लीकेशन के अंदर जाके अपने लोन के स्टेटस को ट्रैक भी कर सकते हो और लोन मिलने के बाद उसको आप देख भी सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आपको लोन अप्लाई करते वक्त कुछ भी प्रॉब्लम आ रही हो तो भाई आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। बस इतना था इस वीडियो के अंदर। मेक श्योर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।